Crispy crispy ring samosa. Guys, ring samosa की जो खासियत है वो ये है कि ये लंबे समय तक क्रिस्प बने रहते हैं। मैं आपको तोड़ के और खा के भी दिखाती हूँ, बहुत यम्मी है, टू मच डिलीशियस। हेलो दोस्तों, Shivani Nema this side और आज हम बना रहे हैं रिंग समोसा। तो इस अमेजिंग रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाते हैं आलू का मसाला। तो इसके लिए एक पैन में ऐड करेंगे ऑयल और सबसे पहले ऐड करेंगे राई और सरसों। इसके बाद सौंफ, जीरा भी हम ऐड करेंगे। साथ ही ऐड करना है धना पाउडर। मसालों को मिक्स करेंगे और एक सेकंड तक भूनेंगे। फ्लेम को लो रखना है। फिर हमने ऐड करना है बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ ही साथ ग्रेट किया हुआ अदरक। ग्रेट किया हुआ अदरक भी हम ऐड करेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ऐड करेंगे और मिला देंगे। तीखा बनाने के लिए हमने इसमें ऐड करनी है लाल मिर्च एज पर your test. दो सेकंड तक रोस्ट करेंगे। Awesome, perfect masala. At last हमने ऐड करना है पिसा हुआ गरम मसाला। दोस्तों ध्यान रहे, आप घर का गरम मसाला ही यूज़ करें। अब ऐड करना है उबले हुए मैश्ड आलू। दोस्तों मैंने पहले से उबाल कर मैश करके आलू को रखा था। अब इसमें जाएगा काला नमक और साथ ही साथ रेगुलर नमक एज पर your test. अब ऐड करना है बारीक कटा हरा धनिया। फ्रेश धनिया ज़रूर ऐड करें, इससे टेस्ट बढ़ जाता है। मिक्स करेंगे। यस, मसाला रेडी है। इसे हम एक अलग बाउल में निकाल लेंगे। और अब चलते हैं दूसरी प्रोसेस में। दोस्तों अब हम बनाएंगे डो। इसके लिए मैंने लेना है परात और एक कप मैदा। मैंने एक बड़ा कप मैदा लिया है। और अब इसमें डालना है तेल। मोयन के लिए लगभग 15 एम एल मैंने तेल लिया है। और साथ ही हम ऐड करेंगे इसमें अजवाइन। हाथों से इस तरह क्रश करके हम ऐड करेंगे। एट लास्ट हमने ऐड करना है salt as per your taste. दोस्तों सबसे पहले हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, इसके बाद ही हमें पानी डालकर डो बनाना है। तो सबसे पहले मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ सभी चीज़ों को। इसके बाद मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और डो बनाना है। दोस्तों डो ज़्यादा नरम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए और ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए। तो डो रेडी है। इसे 10 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देते हैं।
दस मिनट बाद हमने लोई लेना है और इस तरह स्मूथ लोई बनाकर तैयार करना है और अब इसे बेलना है। दोस्तों, इसे बेलने का तरीका ध्यान से देखें। स्टार्टिंग में तो नॉर्मल ही बेलना है, लेकिन फिर इसे इस तरह से बेलना है कि ये हल्का सा रेक्टेंगल शेप ले ले। पूरा नहीं ले, लेकिन हाँ हल्का सा रेक्टेंगल शेप होना ज़रूरी है। इस तरह से बेलना है। देखिए, लेफ्ट साइड से शुरू करें, राइट साइड तक इवनली बेलना है, कहीं से मोटा कहीं से पतला इस तरह से नहीं होना चाहिए। देखिए, इस तरह से बेलने के बाद अब हमें क्या करना है, आलू का मिक्सचर इसमें फिल करना है। इस तरह इवनली हम आलू के मिक्सचर को सेट कर देंगे। ये देखिए, अब नीचे वाली साइड को इसके ऊपर रखेंगे, इसे फ्लिप करेंगे, रोल कर देंगे। इस तरह बाकी बची हुई स्पेस पर हम स्ट्रिप बनाएंगे। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप्स बना लेनी है। अब इसे रोल कर देंगे। इसे पूरा रोल करने के बाद इसे हमने रिंग शेप देना है और रिंग शेप देने के लिए इसके जो कोने हैं इसमें हम पानी लगाकर इसे इस तरह से हम चिपका देंगे। आप चाहें तो चिपकाने के लिए मेहंदी का घोल भी यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है। तो इस तरह हम इसे रिंग का शेप दे देंगे। देखिए दोस्तों, तैयार है रिंग समोसा। तो इस तरह से हमने रिंग समोसे तैयार करने हैं। इसकी इन्हीं स्ट्रिप्स की वजह से ये ज़्यादा समय तक क्रिस्प बना रहता है। इसी तरह से मैंने सारे रिंग समोसे बना लिए हैं। और अब आते हैं लास्ट प्रोसेस में। तो अब करना है इन्हें फ्राई, और फ्राई करने के लिए हमें थोड़ा सा देना है ध्यान। दोस्तों ध्यान रहे, फ्राई करते समय तेल हल्का गर्म ही होना चाहिए। दोस्तों हीट लो से मीडियम ही रहनी चाहिए, हाई नहीं रखनी है। जब हल्के गोल्डन हो जाएं तब हम मीडियम हाई फ्लेम करेंगे। इसके पहले हमें मीडियम हाई नहीं करनी है, हमें लो से मीडियम फ्लेम ही रखनी है। ये नीचे से हल्के गोल्डन हो गए हैं तो सावधानी पूर्वक इन्हें हम पलट देंगे और सुनहरा होने तक हमें इन्हें फ्राई करना है। दोस्तों ध्यान रहे, फ्लेम हाई ना रखें, मीडियम हाई रख सकते हैं, हाई ना रखें, क्योंकि जो समोसा है उसे क्रिस्प होने के लिए हमें लो फ्लेम पे तलना होता है। ये देखिए कितने शानदार रिंग समोसे बने हैं, गोल्डन हो चुके हैं। तो अब मैं इन्हें तेल से निकाल लूँगी। बहुत शानदार खुशबू आ रही है, बहुत ही अच्छे समोसे बने हैं। दोस्तों रिंग समोसे सर्व करने के लिए तैयार हैं। पार्टी टाइम में बनाएं या जब आपका मन हो तब बनाएं, पर बनाएं ज़रूर। कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो इन्हें सर्व करें केचप के साथ। Thanks for watching this video. Bye bye.